नमस्कार दोस्तों 30 अप्रैल की ताज़ा तरीन खबरों में आपका स्वागत है। चलिए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। इरफान खान के निधन पर प्रधानमंत्री मोदी ने जताया दुख, बोले उनका जाना सिनेमा जगत और रंगमंच के लिए बड़ी क्षति। योगी आदित्यनाथ का शिवसेना को जवाब, महाराष्ट्र संभाले, यूपी की चिंता न करे। इरफान खान के निधन पर प्रकाश राज का आया रिएक्शन, ट्वीट कर बोले बहुत जल्दी इरफान। मशहूर एक्टर इरफान खान का निधन, बॉलीवुड में शोक की लहर। नीरव मोदी, विजय माल्या, मेहुल चौकसी, अब तक किसने कितनी हुई वसूली, निर्मला सीतारमन ने दिया हिसाब। देश भर में कोविड 19 के मरीज इकतीस हजार के पार, पिछले 24 घंटों में दर्ज हुई सबसे ज्यादा तिहत्तर मौतें। पुलिस वालों पर हमले को लेकर गिरफ्तार कोरोना पॉजिटिव बाप बेटे की जोड़ी ने जेल में 20 और लोगों को किया संक्रमित। अब चिदम्बरम ने साधा सरकार पर निशाना, कहा टेक्निकल रूल के पीछे क्यों छिप रहे वित्त मंत्री। ट्रंप बोले कोरोना से नुकसान के लिए चीन से वसूलेंगे 12 लाख करोड़ से अधिक। अब कोरोना योद्धाओं पर हमला दंडनीय अपराध। महाराष्ट्र और गुजरात ने सरकार की बढ़ाई चिंता, देश में कोरोना से हुई मौत के 60% केस इन दो राज्यों से। कर्मचारियों का वेतन काटने के लिए अध्यादेश जारी करेगी केरल सरकार। कर्नाटक में कोरोना के 9 नए मामले, कुल संख्या 532 हुई। पहली बड़ी खबर, इरफान खान के निधन पर प्रधानमंत्री मोदी ने जताया दुख, बोले उनका जाना सिनेमा जगत और रंगमंच के लिए बड़ी क्षति। बॉलीवुड के मशहूर एक्टर इरफान खान का बुधवार को निधन हो गया है। बॉलीवुड समेत क्रिकेट और राजनीतिक जगत की हस्तियां उनके निधन पर संवेदनाएं जता रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनके निधन पर शोक व्यक्त करते हुए कहा कि मेरे संवेदनाओं उनके परिवार, दोस्तों और प्रशंसकों के साथ है। pm modi ने अपने ट्वीट में लिखा, इरफान खान का जाना सिनेमा और रंगमंच की दुनिया के लिए बड़ी क्षति है। उन्हें विभिन्न विधाओं में अपने बहुमुखी प्रदर्शन के लिए याद किया जाएगा। मेरे संवेदनाओं उनके परिवार, दोस्तों और प्रशंसकों के साथ है। उनकी आत्मा को शांति मिले। इरफान खान तिरपन साल के थे और लंबे समय से एक दुर्लभ किस्म के कैंसर से जंग लड़ रहे थे। परिवार ने एक बयान में यह जानकारी दी। इरफान को 2018 में न्यूरोएंडोक्राइन ट्यूमर हुआ था। उनके परिवार में पत्नी सुतापा और दो बेटे बाबिल और अयान है। बीते दिनों उन्हें खराब स्वास्थ्य को लेकर मुंबई के कोकिलाबेन अस्पताल में भर्ती कराया गया था।
दूसरी बड़ी खबर, योगी आदित्यनाथ का शिवसेना को जवाब, महाराष्ट्र संभाले, यूपी की चिंता नहीं करे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के कार्यालय ने कहा है कि महाराष्ट्र में सत्तासीन शिवसेना के नेता संजय राउत के राजनीतिक संस्कार बदल गए हैं। यूपी सीएमओ ने कुछ ही महीने पहले बीजेपी और एनडीए का साथ छोड़कर कांग्रेस व एनसीपी के साथ मिलकर महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे सरकार का गठन करने वाली शिवसेना के नेता द्वारा पालघर में संतों की हत्या की वारदात को लेकर योगी आदित्यनाथ के उद्धव ठाकरे को फोन करने के फोन करने को राजनीति कहने पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए सलाह दी है कि उन्हें महाराष्ट्र को संभाले रखना चाहिए और उत्तर प्रदेश की चिंता नहीं करनी चाहिए। यूपी के सीएमओ ने माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट ट्विटर पर लिखा, संजय राउत जी, संतों की बर्बर हत्या पर चिंता करना राजनीति लगती है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री जी को फोन किया क्योंकि पालघर के साधु निर्मोही अखाड़ा से संबंधित थे। सोचिए राजनीति कौन कर रहा है। तीसरी बड़ी खबर, इरफान खान के निधन पर प्रकाश राज का आया रिएक्शन, ट्वीट कर बोले बहुत जल्दी इरफान। बॉलीवुड एक्टर इरफान खान के निधन पर बॉलीवुड में शोक की लहर दौड़ गई है। लगातार बॉलीवुड सितारे इरफान खान के अचानक हुए इस निधन पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। बीते दिनों इरफान खराब स्वास्थ्य के बाद उन्हें मुंबई के कोकिलाबेन अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। उनकी तबीयत अचानक बिगड़ी थी, जिसके बाद उन्हें आईसीयू में भर्ती करना पड़ा था। इरफान खान के निधन पर बॉलीवुड एक्टर प्रकाश राज का रिएक्शन आया है। प्रकाश राज ने ट्वीट करके एक्टर की मौत पर अपना दुख जाहिर किया है। एक्टर प्रकाश राज ने बॉलीवुड के मशहूर एक्टर इरफान खान के निधन पर दुख जताते हुए कहा, बेहद दर्दनाक, बहुत जल्दी इरफान। सामूहिक वैश्विक कला में आपके योगदान के लिए धन्यवाद, हम आपको बहुत याद करेंगे। आरआईपी। बता दें, इरफान खान के निधन की खबर से बॉलीवुड में खलबली मच गई है और सितारे लगातार एक्टर की मौत पर अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। चौथी बड़ी खबर, मशहूर एक्टर इरफान खान का निधन, बॉलीवुड में शोक की लहर। बॉलीवुड के मशहूर एक्टर इरफान खान का निधन हो गया है। वह तिरपन साल के थे और लंबे समय से एक दुर्लभ किस्म के कैंसर से जंग लड़ रहे थे। परिवार ने एक बयान में यह जानकारी दी। इरफान को 2018 में न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर हुआ था। उनके परिवार में पत्नी सुतापा और दो बेटे बाबिल और आयान हैं। बीते दिनों उन्हें खराब स्वास्थ्य को लेकर मुंबई के कोकिलाबेन अस्पताल में भर्ती कराया गया था। उनकी तबीयत अचानक बिगड़ी थी, जिसके बाद उन्हें आईसीयू में भर्ती करना पड़ा था। इरफान खान की इस खबर के बाद पूरे बॉलीवुड में शोक की लहर दौड़ गई है। साल 2018 में इरफान खान को पता चला था कि वह न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर से पीड़ित है। इस बीमारी के इलाज के लिए इरफान खान लंदन भी गए थे और करीब साल भर इलाज कराने के बाद वह वापस भारत भी लौटे थे।
इरफान खान को लेकर बॉलीवुड डायरेक्टर और प्रोड्यूसर सुजीत सरकार ने ट्वीट किया, मेरे प्रिय मित्र इरफान, आप लड़े और लड़े और लड़े, मुझे आप पर हमेशा गर्व रहेगा, हम फिर से मिलेंगे। सुतापा और बाबिल के प्रति संवेदना, आपने भी लड़ाई लड़ी सुतापा, आपने इस लड़ाई में जीत के लिए हर संभव कोशिश की। शांति और ओम शांति, इरफान खान को सैल्यूट। पांचवी बड़ी खबर, नीरव मोदी, विजय माल्या, मेहुल चौकसी, अब तक किससे कितनी हुई वसूली, निर्मला सीतारमन ने दिया हिसाब। देश के कई बड़े जानबूझकर कर्ज नहीं चुकाने वालों के अड़सठ हजार करोड़ रुपए से अधिक के ऋण को बट्टे खाते में डालने की कांग्रेस और सरकार में जुबानी जंग शुरू हो गई है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi और वरिष्ठ नेता रणदीप सुरजेवाला की आलोचना के बाद वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण सरकार के बचाव में आई। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, कांग्रेस और Rahul Gandhi को आत्मनिरीक्षण करना चाहिए कि क्यों वे वित्तीय प्रणाली को साफ कर नाकाम रहे हैं। कांग्रेस ने न तो सत्ता में और न ही विपक्ष में रहते हुए भ्रष्टाचार और क्रोनिज्म को रोकने की कोई प्रतिबद्धता या इच्छा जताई। उन्होंने कांग्रेस पर लोगों को भ्रमित करने का आरोप लगाया। वित्त मंत्री ने एक के बाद एक कई ट्वीट किए, साथ ही ये स्पष्ट किया कि सरकार ने नीरव मोदी, मेहुल चौकसी और विजय माल्या जैसे बड़े विलफुल डिफॉल्टरों के खिलाफ क्या कदम उठाए हैं। छठी बड़ी खबर, देश भर में कोविड 19 के मरीज इकतीस हजार के पार, पिछले 24 घंटों में दर्ज हुई सबसे ज्यादा तिहत्तर मौतें। भारत में कोरोना वायरस का कहर लगातार बढ़ता ही जा रहा है। देश में कोविड 19 संक्रमित मरीजों का आंकड़ा बढ़कर इकतीस हजार के पार पहुंच गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से बुधवार को जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक देश में कोरोना वायरस से अब तक 1007 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि संक्रमित मामलों की संख्या बढ़कर इकतीस हजार तीन सौ बत्तीस हो गई है। वहीं पिछले 24 घंटों में कोरोना के एक हजार आठ सौ सतानवे नए मामले सामने आए हैं और तिहत्तर लोगों की मौत हुई है। 24 घंटों में मौतों का यह सबसे बड़ा आंकड़ा है। 24 घंटे में इतनी मौत अब तक नहीं हुई। इस बीमारी से अब तक सात हजार छह सौ छियानवे मरीज ठीक हो चुके हैं। रिकवरी रेट सुधर कर चौबीस पॉइंट पचपन प्रतिशत हो गया। आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए देश भर में लॉकडाउन लगाया गया। यह लॉकडाउन 3 मई तक जारी रहेगा। सातवीं बड़ी खबर, पुलिस वालों पर हमले को लेकर गिरफ्तार कोरोना पॉजिटिव बाप बेटे की जोड़ी ने जेल में 20 और लोगों को किया संक्रमित। 7 अप्रैल को इंदौर के एक कंटेनमेंट जोन में ड्यूटी पर तैनात पुलिस वालों पर हमला करने के लिए गिरफ्तार किए गए 7 लोगों में से एक बाप बेटे की जोड़ी ने 20 लोगों को संक्रमित कर दिया है।
जिनमें सत्रह कैदी भी शामिल है, जो इंदौर सेंट्रल जेल के 125 कैदी जो, जो असरावद खुर्द इलाके में एक हॉस्टल में विशेष क्वारंटाइन केंद्र में बंद थे। इसके अलावा इंदौर सेंट्रल जेल के दो गार्ड और जबलपुर में एक आईपीएस अधिकारी भी शामिल है। सात अप्रैल को इंदौर के चंदन नगर इलाके में इलाके से नासिर खान और बेटे जावेद खान सहित सात लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जावेद खान सहित उसके चार साथियों पर राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत कार्रवाई की गई। उन्हें जबलपुर और सतना सेंट्रल जेल भेज दिया गया, जबकि नासिर सहित तीन को इंदौर सेंट्रल और इंदौर जिला जेल में रखा गया। हालांकि यह चौंकाने वाली बात थी कि सभी सात आरोपियों को 8 अगस्त को इंदौर प्रशासन और पुलिस ने बगैर कोविड 19 के टेस्ट के अलग-अलग जेलों में भेज दिया। आठवीं बड़ी खबर, अब चिदम्बरम ने साधा सरकार पर निशाना, कहा टेक्निकल रूल के पीछे क्यों छिप रही वित्त मंत्री। नीरव मोदी और विजय माल्या जैसे बड़े विलफुल डिफॉल्टरों के मामले में केंद्र सरकार और मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस के बीच तकरार खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi और प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला के बाद अब पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम भी मैदान में उतर आए हैं। वरिष्ठ कांग्रेस नेता चिदम्बरम ने इस मामले में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन पर निशाना साधते हुए सवाल किया है कि वे टेक्निकल रूल के पीछे क्यों छिप रही है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा इस मामले में पूछा था कि 2004 में पहले 2004 से 2014 तक के और 2014 के बाद के नॉन प्रॉफिटेबल एसेट यानी एनपीए का ब्रेकअप सरकार क्यों नहीं दे रही। नौवीं बड़ी खबर, ट्रंप बोले कोरोना से नुकसान के लिए चीन से वसूलेंगे 12 लाख करोड़ से अधिक। जर्मनी के एक अखबार ने हिसाब लगाया था कि कोरोना वायरस से हुए नुकसान के बदले चीन पर करीब एक सौ बासठ बिलियन डॉलर, करीब 12 लाख करोड़ रुपए का हर्जाना बनता है। अब अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका कोरोना से हुए नुकसान के लिए चीन को एक सौ बासठ बिलियन डॉलर से भी अधिक का बिल भेज सकता है। डेली मेल की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप का मानना है कि चीन कोरोना वायरस के प्रसार को पहले ही रोक सकता था। सोमवार को जब ट्रंप से पूछा गया कि क्या वे जर्मनी के अखबार की तरह चीन को बिल भेजने पर विचार कर रहे हैं, उन्होंने कहा, जर्मनी इस बारे में सोच रहा है, हम भी देख रहे हैं, हम जर्मनी से भी अधिक रकम के बारे में विचार कर रहे हैं। दसवीं बड़ी खबर, अब कोरोना योद्धाओं पर हमला दंडनीय अपराध। अब उत्तर प्रदेश में भी डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों के साथ मारपीट और तोड़फोड़ करना अब दंडनीय अपराध होगा। केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए एपिडेमिक एक्ट की तरह यहाँ पर सात साल तक की सजा व पाँच लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। यूपी की योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश महामारी कोविड नाइन्टीन विनियमावली में संशोधन करते हुए इसे दंडनीय अपराध बना दिया है। प्रमुख सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद के अनुसार अब इसे उत्तर प्रदेश महामारी कोविड नाइन्टीन विनियमावली 2020 कहा जाएगा। कोरोना महामारी को देखते हुए 30 जून तक या अग्रिम आदेश तक लागू करने का निर्णय लिया है।
अभी तक यह नियमावली 30 अप्रैल तक ही लागू थी। फिलहाल नई अधिसूचना जारी कर दी गई है। ग्यारहवीं बड़ी खबर, महाराष्ट्र और गुजरात ने सरकार की बढ़ाई चिंता, देश में कोरोना से मौत के 60 प्रतिशत केस इन दो राज्यों से। देश के छोटे राज्य जो कोरोना वायरस से जंग जीतने में लगे हैं, वहीं महाराष्ट्र और गुजरात जैसे बड़े राज्यों की स्थिति चिंताजनक बनी हुई है। देश में कोरोना से होने वाली मौतों को का तीस फीसदी मामला इन्हीं दोनों राज्यों से है। देश में अब तक कोरोना वायरस से मरने वालों की संख्या एक हज़ार सात हो गई है, जबकि इकतीस हजार तीन सौ बत्तीस लोग अभी तक कोरोना वायरस से संक्रमित हैं। वहीं मंगलवार को एक बार फिर अहमदाबाद में कोरोना से 19 लोगों की मौत हो गई है। ये नए केस सामने आने के बाद अहमदाबाद में कोरोना से मरने वालों की संख्या एक सौ उनतीस हो गई है। इससे दो दिन पहले भी अहमदाबाद में कोरोना संक्रमण से 19 लोगों की मौत हुई थी। वहीं महाराष्ट्र में मंगलवार को 31 लोगों की कोरोना संक्रमण की वजह से मौत हो गई, जिसमें से 25 लोगों की मौत मुंबई में हुई है। महाराष्ट्र और गुजरात में मिलकर अब तक पाँच सौ तिरासी लोगों की जान जा चुकी है। कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की संख्या ने मंगलवार को नया रिकॉर्ड बनाया है। मंगलवार को कोरोना के 1905 नए मामले सामने आए थे। इनमें से ज्यादातर मामले कुछ चुनिंदा राज्यों से देखने को मिले। मंगलवार को मिले 1905 नए मामलों में 1503 नए केस अकेले महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, दिल्ली और तमिलनाडु से आए। इन राज्यों में कुल नए केसों का उनहत्तर प्रतिशत मामला देखने को मिला। बारहवीं बड़ी खबर, कर्मचारियों का वेतन काटने के लिए अध्यादेश जारी करेगी केरल सरकार। देश भर में लोग कोरोना वायरस के कहर से जूझ रहे हैं। कोरोना से निपटने के लिए लगाए गए लॉकडाउन ने देश और राज्यों की आर्थिक स्थिति पर गहरा चोट किया है। ऐसे में केरल सरकार ने कोरोना वायरस से निपटने की लड़ाई में पैसों की कमी दूर करने के लिए अपने कर्मचारियों का वेतन काटने के लिए एक अध्यादेश लाने का बुधवार को फैसला किया है। केरल हाईकोर्ट द्वारा वाम सरकार के अपने कर्मचारियों के वेतन कटौती के आदेश पर रोक लगाने और इसके कानून के तहत न होने की बात कहने के एक दिन बाद यह निर्णय किया गया। राज्य के वित्त मंत्री टीएम थॉमस इसाक ने मंत्रिमंडल के फैसले की घोषणा करते हुए पत्रकारों को बताया कि अध्यादेश के तहत इस आपात स्थिति में राज्य सरकार अपने कर्मचारियों का 25 प्रतिशत वेतन काटेगी। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लॉकडाउन के दौरान सभी निजी कंपनियों कंपनियों और राज्य सरकारों से अपील की थी कि किसी भी कर्मचारी का वेतन नहीं काटे। तेरहवीं बड़ी खबर, कर्नाटक में कोरोना के नौ नए मामले, कुल संख्या 532 हुई। कर्नाटक में पिछले 19 घंटों में कोरोना वायरस के नौ नए मामले सामने आए हैं, जिससे राज्य में कोरोना संक्रमितों की कुल संख्या 532 हो गई है।
एक अधिकारी ने बुधवार को यह जानकारी दी। एक स्वास्थ्य अधिकारी ने कहा, अब तक कोविड 19 के 532 मामलों की पुष्टि हुई है। इसमें 20 मौतें और 215 ठीक हुए लोग शामिल हैं। राज्य में कोरोना के आठ और मरीजों को ठीक होने के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है, जिससे राज्य में कोरोना वायरस से ठीक हुए कुल लोगों की संख्या 215 हो गई है। नौ नए मामलों में पांच महिलाएं और चार पुरुष के हैं। सत्रह से कम उम्र के पांच संक्रमित हैं, जिनमें चार साल की बच्ची भी शामिल है। पहले कोरोना संक्रमितों के संपर्क में आने की है और 40 साल से कम उम्र के लोगों की है। इनमें आठ मामले कलबुर्गी से और एक अन्य बेलागवी के हुकेरी से सामने आया है। दोस्तों, इस वीडियो को लेकर आपके क्या विचार है, कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।